नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है। तो दोस्तों, अपने राजस्थान के भूगोल में <laughs> नदी तंत्र की चर्चा कर रहे थे, जिसमें हमने लगभग राजस्थान की सभी नदियों के बारे में चर्चा कर ली थी। बस आपके सामने अब एक नदी बाकी रह गई है और उस नदी का नाम है चंबल नदी। और चंबल की हमने एक आधी सहायक नदियों के बारे में भी चर्चा कर ली थी। तो आप सबसे पहले जो है हेडिंग डाल लीजिए, कौन सी नदी रह चुकी है आपके? चंबल नदी। ठीक है, कौन सी नदी है? चंबल नदी। अब सबसे पहली बात तो यही है कि चंबल नदी को अन्य किस किस नाम से जाना जाता है। तो चंबल नदी को एक तो कहा जाता है चर्मण्वती। क्या कहा जाता है? चर्मण्वती नदी कहा जाता है। इसी को ही क्या कहा जाता है? सदावाहिनी नदी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सदावाहिनी। इसी को ही बारह मासी नदी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बारह मासी। इसी को ही कहा जाता है नित्य वाहिनी। क्या कहा जाता है? नित्य वाहिनी। ठीक है, और इसी का ही नाम है राजस्थान की कामधेनु कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? राजस्थान की कामधेनु। कौन सी नदी है? चंबल नदी। चंबल नदी के देखो उपनाम चर्मण्वती है, सदावाहिनी है, बारहमासी है, नित्य वाहिनी है, राजस्थान की कामधेनु है। इसी को ही मालवे की गंगा कहा जाता है। मालवे की गंगा के उपनाम से भी इसे जाना जाता है। ठीक है, और ये कौन सी नदी है आपके? चंबल नदी है। अब सबसे पहली बात तो है, हम चंबल नदी के उद्गम क्षेत्र की बात करेंगे भी। चंबल नदी का जो उद्गम क्षेत्र है वो यहाँ से होता है। ये देखो यहाँ से, इसका नाम जो है वो है आपके जानापाव की पहाड़ी। कौन सी पहाड़ी है? जानापाव की पहाड़ी। ठीक है, <clears throat> जानापाव की पहाड़ी। स्थान कौन सा है? महू नामक स्थान है। कौन सा स्थान है? महू नामक स्थान है। और विंध्याचल पर्वतमाला है। और जिला पूछे तो कौन सा है आपके? जिला है ये इंदौर जिला। ठीक है, जिला कौन सा है? इंदौर जिला। यहाँ से कौन सी नदी का उद्गम होता है? चंबल नदी का उद्गम होता है। कौन सी नदी का उद्गम होता है? चंबल नदी का। ठीक है, जो जो चंबल नदी है वो इस तरह से जो है प्रवाहित होती हुई, इस तरह से प्रवाहित होती हुई यहाँ तक एक नदी आ रही है, इस नदी में विलीन हो जाती है। और ये नदी कौन सी है? यमुना नदी है। ठीक है, कौन सी नदी है ये? यमुना नदी है। ठीक है, चंबल नदी जो है इस तरह से राजस्थान में मध्य प्रदेश, फिर राजस्थान, फिर राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा रेखा, फिर उत्तर प्रदेश में जाकर जो है कौन सी नदी में विलीन हो जाती है ये? तो <clears throat> यमुना नदी में जाकर विलीन हो जाती है। ठीक है, जिस तरह से, जिस जगह से ये विलीन होती है उसका नाम है मुरादगंज। क्या नाम है? मुरादगंज इटावा, उत्तर प्रदेश। ठीक है, मुरादगंज इटावा उत्तर प्रदेश, यहाँ जाकर जो है किस में विलीन हो जाती है ये? <clears throat> तो आपके <clears throat> कौन सी नदी में विलीन हो जाती है? यमुना नदी में विलीन हो जाती है, ठीक है। इसके बारे में मैंने आपको बता ही दिया, अन्य नाम मैंने आपको बता ही दिया कहाँ कहाँ से ये निकलती है और किस किस क्षेत्र में अब प्रवाहित होती है। देखो इसका प्रवाह क्षेत्र, सबसे पहले तो इसका प्रवाह क्षेत्र कौन सा है? एमपी है। कौन सा है? एमपी प्रवाह क्षेत्र है। इसके बाद में ये कहाँ प्रवेश करेगी? राजस्थान। और राजस्थान के कौन से <clears throat> क्षेत्र से प्रवेश करेगी? तो राजस्थान के आपके कौन से जिले से प्रवेश करेगी? चित्तौड़ के चौरासीगढ़ से। मान लो ये चित्तौड़ है, चित्तौड़ का ये कौन सा क्षेत्र है? चौरासीगढ़, ठीक है। चौरासीगढ़ कहाँ है? चित्तौड़। यहाँ से ये क्या करेगी? इसमें प्रवेश करेगी राजस्थान में। उसके बाद में चित्तौड़ में, फिर <clears throat> चित्तौड़ में प्रवाहित होने के बाद में ये जो है बूंदी कोटा, ठीक है, बूंदी और कोटा की सीमा रेखा पर प्रवाहित होगी। फिर ये कहाँ प्रवाहित होगी? सवाई माधोपुर में, फिर करौली और फिर धौलपुर, और धौलपुर के बाद में ये कहाँ चली जाएगी? उत्तर प्रदेश में। ये इसका क्या है? प्रवाह क्षेत्र है। मध्य प्रदेश चौरासीगढ़ चित्तौड़गढ़ से प्रवेश करेगी। इसके बाद में इसका जो प्रवाह क्षेत्र है वो कौन सा है? चित्तौड़ है। फिर कहाँ जाएगी? बूंदी, बूंदी के बाद में कोटा, कोटा के बाद में सवाई माधोपुर, फिर करौली, फिर धौलपुर और फिर उत्तर प्रदेश में जाकर ये कौन सी नदी में विलीन हो जाती है? तो यमुना नदी में विलीन हो जाती है, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना, कौन सी नदी में विलीन हो गई है? यमुना नदी में विलीन हो गई है। अब इसकी मैंने एक प्रमुख सहायक, ये जो त्रिवेणी संगम इस नदी पर बन रहा है, वो एक तो मैंने आपको बता ही दिया सवाई माधोपुर में, ठीक है। इधर से कौन सी नदी आ रही है आपके? <clears throat> बनास नदी। कौन सी नदी? बनास नदी। और इधर से जो है कौन सी? सीप नदी, ठीक है। कौन सी नदी है? सीप नदी। तो एक तो यहाँ पर ये जो है त्रिवेणी संगम का क्या करती है? निर्माण करती है। कौन से संगम का? त्रिवेणी संगम का निर्माण करती है। और कौन सी नदी पर है ये त्रिवेणी संगम? चंबल नदी पर है, ठीक है। परशुराम की <laughs> तपोस्थली रामेश्वरम धाम जो है यहाँ पर सवाई माधोपुर में क्या बना हुआ है? इस पर त्रिवेणी संगम बना हुआ है, ठीक है। अब इसके बाद में आगे देखो, <clears throat> आगे अगर हम इसमें बात करें तो इसकी सहायक नदियों की, पहली जो सहायक नदी है उसका नाम है जो यहाँ से निकलकर इस तरह से जो है यहाँ पर इस नदी में विलीन हो जाती है, जिस नदी के किनारे उज्जैन शहर बसा हुआ है, और उस नदी का जो नाम है वो है आपके शिप्रा नदी है, ठीक है। कौन सी नदी है? शिप्रा नदी। कहाँ? <laughs> शिप्रा नदी मध्य प्रदेश से निकलती है और किस नदी में जाकर मिलती है? एमपी के अंदर ही, तो <clears throat> चंबल नदी में जाकर विलीन हो जाती है, जिसके किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? उज्जैन शहर बसा हुआ है, ठीक है। इसी तरह से आपके एक नदी यहाँ से निकलती हुई इस तरह से जो है प्रवाहित होती है, इस तरह से प्रवाहित होती हुई ये जो है इस क्षेत्र में जाकर जो है किस नदी में विलीन हो जाती है? तो कौन सी नदी में विलीन हो जाती है आपके? चंबल नदी में विलीन हो जाती है। कौन से क्षेत्र में? कोटा में जो है कौन सी नदी में विलीन हो जाती है?
कौन से स्थान पर? तो नानेरा नामक स्थान पर इस नदी में विलीन हो जाती है और उस नदी का नाम है आपके काली सिंध नदी है, ठीक है। कौन सी नदी? काली सिंध नदी है और जो कि बागली ग्राम से निकलती है। कहाँ से जिसका उद्गम होता है? बागली ग्राम। और बागली ग्राम कहाँ है? एमपी से इसका क्या होता है? उद्गम होता है। बागली ग्राम एमपी से इसका क्या होता है? उद्गम होता है। और कौन सी नदी है? काली सिंध नदी। काली सिंध नदी जो है इस तरह से प्रवाहित होती हुई, ठीक है, और नानेरा नामक स्थान पर कोटा के अंदर किस नदी में जाकर विलीन हो जाती है? तो <clears throat> चंबल नदी में विलीन हो जाती है। इसी नदी के अंदर ही यहाँ से एक नदी और निकलती है इस तरह से, और ये नदी जो है यहाँ झालावाड़ में बिंदा नामक स्थान पर, ठीक है, कौन से स्थान पर है? झालावाड़ में बिंदा नामक स्थान पर जो है, झालावाड़ के अंदर बिंदा नामक स्थान पर इसमें विलीन हो जाती है, जो कि इस नदी में, और जो कि राजस्थान में जो प्रवेश करती है, किस स्थान से ये नदी राजस्थान में प्रवेश करती है? तो नंदराम नामक स्थान से, नंदराम नामक स्थान से ये प्रवेश करती है। ये है इसका प्रवाह क्षेत्र, ध्यान रखना, ठीक है। तो कौन सी नदी में विलीन हो गई है ये? कौन सी नदी में? तो काली सिंध नदी में जाकर विलीन हो जाती है और इस नदी का नाम क्या है? आहू नदी है, ठीक है। कौन सी नदी है? आहू नदी है। इस नदी का नाम क्या है? आहू नदी है, ठीक है। तो ये नदी भी आप ध्यान रखना, कौन सी नदी? आहू नदी। आहू नदी किसकी सहायक है? काली सिंध की। और काली सिंध किसकी सहायक है? तो चंबल नदी की सहायक है। इसी तरह से जो है मालवा के पठार से एक नदी और निकलती है, वो भी इस तरह से प्रवाहित होती हुई किस नदी में जाकर मिल जाती है? तो काली सिंध नदी में मिल जाती है। और इस नदी का नाम क्या है? परवन नदी है, ठीक है। तो काली सिंध की दो हो गई, आहू और परवन नदी दो सहायक हो गई। और कहाँ से निकलती है ये? मालवा के पठार से निकलती है। कहाँ से? मालवा के पठार एमपी से निकलती है, ठीक है। और जो कि राजस्थान में खेड़ी बारे नामक स्थान से प्रवेश करती है। राजस्थान में प्रवेश कहाँ से? खेड़ी बारे नामक स्थान से क्या करती है ये? प्रवेश करती है, ठीक है। खेड़ी बारे नामक स्थान से ये क्या करती है? प्रवेश करती है, ठीक है। और इसी तरह से जो है एक नदी और है, इस तरह से जो है प्रवाहित होती हुई, इस तरह से प्रवाहित होती हुई वापस एमपी में जाकर सवाई माधोपुर में जाकर जो है मिल जाती है। कहाँ? सवाई माधोपुर में जाकर त्रिवेणी संगम से पूर्व, ठीक है, किस में मिल जाती है ये? चंबल नदी में मिल जाती है। और इसका नाम क्या है? पार्वती नदी, ठीक है। कौन सी नदी है? पार्वती नदी है, ठीक है। सीहोर क्षेत्र एमपी से ही निकलती है ये। कहाँ से? सीहोर क्षेत्र एमपी से। ये क्या है कि राजस्थान में प्रवेश करके वापस एमपी में जाएगी और उसके बाद राज, राजस्थान में सवाई माधोपुर में जो है किस नदी में मिल जाती है? तो चंबल नदी में मिल जाती है। देखो किस तरह से पहले पार्वती नदी कहाँ से निकली? एमपी से, सीहोर क्षेत्र एमपी से निकली। इसके बाद में ये कहाँ प्रवेश किया इसने? राजस्थान में। राजस्थान में प्रवेश करने के वाप, वा, बाद वापस कहाँ गई? एमपी के अंदर। और इसके बाद ये वापस कहाँ गई है? राजस्थान में चंबल नदी में जाकर मिल जाती है। ये जिस स्थान से राजस्थान में प्रवेश करती है उसका नाम है करियाहट। क्या नाम है? करियाहट। और करियाहट नामक जो क्षेत्र है वो कहाँ कहाँ है? बारां के अंदर है, ठीक है। करियाहट बारां में है। और जिस स्थान में जो है जाकर ये चंबल नदी में मिलती है, उसका नाम है पलिया ग्राम। क्या नाम है? पलिया ग्राम। पलिया ग्राम में जाकर जो है ये किस नदी में मिल जाती है? तो चंबल नदी में जाकर विलीन हो जाती है। ठीक है, तो ये क्या है कि इसकी सहायक नदियां हैं। किसकी? चंबल की सहायक नदियां हैं। इसी तरह से छोटी छोटी और नदियां हैं जो इसमें आकर मिलती है। जैसे मान लो कि एक छोटी सी यहाँ से जो है बामनी नदी निकलती है जो चित्तौड़गढ़ में आकर इस नदी में विलीन हो जाती है। कौन से में? चंबल में। कौन सी नदी है? बामनी नदी। ठीक है, कौन सी नदी? बामनी नदी। और किसकी सहायक नदी है? चंबल नदी की सहायक नदी है। इस तरह से आकर जो है इसमें मिल जाती है। ठीक है, इसी तरह से एक नदी और है, इस तरह से जो है यहाँ से इसका उद्गम होता है और कोटा क्षेत्र में जाकर जो है इस नदी में मिल जाती है। और इसका नाम क्या है? कुराल नदी है। क्या नाम है? कुराल नदी है। क्या नाम है? कुराल नदी है। ठीक है, बनास का मैंने आपको बता ही दिया, सीप का मैंने आपको बता ही दिया। ठीक है, एक तो बामनी है जो इसकी सहायक नदी है, इस तरह से ये प्रवाहित होती है। और ये कौन सी है? कुराल नदी है। कोटा में जाकर किस नदी में? चंबल में जाकर विलीन हो जाती है। ठीक है, तो हम अब हम जो है चंबल की प्रमुख सहायक नदियों के बारे में चर्चा कर चुके हैं आपके सामने। अब इनकी थोड़ी बहुत जो विशेषताएं हैं, मैं उन विशेषताओं के बारे में आपके साथ चर्चा कर लेता हूं, क्योंकि विशेषताओं से प्रश्न ज़्यादा पूछे जाते हैं। ये मैप, ये डायग्राम अगर आप बनाना चाहो तो बना सकते हो। ये इनकी विशेषताएं भी पढ़ेंगे हम भी, किस किस क्षेत्र में ये प्रभावित होती है, सारी मैं आपको यहाँ पर क्रम से बताऊंगा। ठीक है, एक बार के लिए आप ये डायग्राम अपने ध्यान में रखना आपके। ठीक है, तो अब हम इसी क्रम में आगे चलते हैं। तो सबसे पहली चर्चा हम करेंगे कि चंबल की विशेषताओं को पढ़ेंगे। ठीक है, चंबल की विशेषताएं पढ़ने से पूर्व मैं इनकी सहायक नदियों की एक दो जो विशेषताएं हैं, अभी ये दक्षिण से उत्तर की ओर जो चंबल में कौन-कौन सी नदी, सहायक नदियां जो है मिलती है या इसका कोई क्रम क्या है। तो सबसे पहले आप लिखो कि दक्षिण से, दक्षिण से उत्तर की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर चंबल में मिलने वाली सहायक नदियों का क्रम, सहायक नदियों का क्रम, यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है। ठीक है, दक्षिण से उत्तर की ओर चंबल में मिलने वाली सहायक नदियों का क्रम। तो सबसे पहली सिप्रा, कौन सी है? सिप्रा। ठीक है, सिप्रा के बाद में कौन सी है? बामनी। ये प्रश्न आ सकता है, ऐसे ही प्रश्न छपेंगे, टेंशन मत लेना, प्रश्न ऐसे ही छपेंगे। ठीक है, बामनी के बाद में है कुराल, कौन सी है? कुराल। ठीक है, कुराल के बाद में है काली सिंध, कौन सी? काली सिंध है। ठीक है, काली सिंध के बाद में बनास, बनास या सीप, क्योंकि ये आपको पता है कि ये त्रिवेणी संगम एक साथ ही आकर मिलती है, तो त्रिवेणी संगम का निर्माण करती है। या तो बनास दिया होगा या आपके सीप दिया होगा। ठीक है, और इसके बाद में कौन सी है आपके लास्ट में जो आकर मिलती है वो कौन सी है? पार्वती। कौन सी नदी है? पार्वती। ठीक है, अगर राजस्थान में पूछ ले आपसे भी राजस्थान में दक्षिण से उत्तर की ओर चंबल में मिलने वाली सहायक नदियां, तो आप उसमें सिपरा सम्मिलित नहीं करोगे, ये चीज ध्यान रखना, क्योंकि सिपरा जो है वो कहाँ से आकर मिलती है, एमपी में आकर इस नदी में मिलती है। ठीक है, कैसे भी प्रश्न पूछ ले भी दक्षिण से उत्तर की ओर चंबल में मिलने वाली सहायक नदियां सिपरा, बामनी, कुराल, काली सिंध, बनास, सीप, ये जो है इस तरह से पार्वती। ठीक है, अब विपरीत प्रश्न बन जाएगा इसके, क्या पूर्व से पश्चिम, क्या प्रश्न बन गया, पूर्व से पश्चिम चंबल की सहायक नदियों का सही क्रम क्या है। ठीक है, पूर्व से पश्चिम चंबल की सहायक नदियों का सही क्रम क्या है। पूर्व से पश्चिम देख लो, अब पहले कौन सी मिलेगी, पार्वती आएगी, पहले कौन सी आएगी, पार्वती। पार्वती के बाद में आपके कौन सी आएगी, काली सिंध। ठीक है, काली सिंध के बाद में कौन सी आएगी, शिप्रा। काली सिंध के बाद में कौन सी आएगी, सिपरा। ठीक है, सिपरा के बाद में कौन सी आएगी, बामनी। बामनी के बाद में कौन सी आएगी, कुराल। कुराल के बाद में कौन सी आएगी, बनास। अब ये कैसे हुआ, पार्वती, काली सिंध, सिपरा, बामनी, कुराल, बनास, कैसे हुआ ये? तो ये चीज ध्यान रखना, ये इनके उद्गम स्थल की दृष्टि से हुआ है। ठीक है, उद्गम स्थल के आधार पर इन्होंने ये क्रम बताया है। ठीक है ना, ये चीज ध्यान रखना। पूर्व से पश्चिम चंबल नदी में की सहायक नदियों का सही क्रम क्या है, ये इस तरह से उद्गम स्थल की दृष्टि से मिला बताया है। ठीक है ना, उद्गम स्थल की दृष्टि से ध्यान रखना। तो इस तरह से इनका क्या है, ये क्रम है भाई, उद्गम स्थल के आधार पर इन्होंने ये क्रम जो है बताया है। किसके आधार पर, ये चीज ध्यान रखना है आपको, किसके आधार पर बताया है, उद्गम स्थल के आधार पर बताया इन्होंने। ठीक है, उद्गम स्थल के आधार पर इनका क्या किया है, क्रम निर्धारण किया है। इस चीज का वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ये चीज आप ध्यान रखना भी, उद्गम स्थल के आधार पर इनका क्या किया गया है, क्रम निर्धारित किया गया है। ठीक है, भी पूर्व से पश्चिम चंबल की सहायक नदियों का सही क्रम क्या है, ये ऑप्शन पर डिपेंड करेगा आपके। ठीक है ना, अब दोबारा पूछ ले, पूर्व से पश्चिम राजस्थान की नदियों का सही क्रम क्या है, पूर्व से पश्चिम राजस्थान की नदियों का सही क्रम क्या है, पूर्व से पश्चिम राजस्थान की नदियों का सही क्रम क्या है। ठीक है, तो पूर्व से पश्चिम अगर राजस्थान की नदियों का सही क्रम पूछे तो सबसे पहले आएगा नाम पार्वती। कौन सी है, पार्वती। ठीक है, पार्वती परवन, पार्वती परवन, क्षेत्र अगला काली सिंध, ठीक है, फिर कौन सा आएगा? आहू, आहू के बाद में चंबल, ठीक है, आहू के पार्वती, काल, परवन, काली सिंध, आहू, चंबल, ठीक है, चंबल के बाद में बामणी, कौन सी? बामनी, बामनी के बाद में कुराल, कुराल के बाद में बनास। इस तरह से इनका सही क्रम आएगा, ठीक है। पार्वती, परवन, काली सिंध, आहू, चंबल, बामनी, कुराल और बनास, ये जो है इसका क्या है, पूर्व से पश्चिम राजस्थान की नदियों का सही क्रम है, ठीक है। तो ये प्रश्न जो है मॉडर्न ज़माने के जो पेपर होते हैं ना, जो 2020-21 में होंगे, उनमें देखने को मिलेंगे आपको, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है, ध्यान रखना। अब हम बात करते हैं चंबल नदी की विशेषताएं। तो आप हेडिंग डाल लीजिए चंबल नदी की विशेषताएं, ठीक है। कौन सी नदी की? चंबल नदी की विशेषताएं। चंबल नदी की क्या-क्या विशेषताएं आपके सामने यहाँ हो सकती है। सबसे पहली बात चंबल नदी की विशेषताएं, एक तो चंबल नदी जो है, चंबल नदी राजस्थान की सबसे लंबी, ठीक है, सर्वाधिक ऑब्लिक सर्वाधिक स्थायी जल ऑब्लिक सर्वाधिक उपयोगिता वाली नदी है, ठीक है। चंबल नदी राजस्थान की सबसे लंबी, सर्वाधिक सतही जल, सर्वाधिक उपयोगिता वाली नदी है। कौन सी नदी? चंबल नदी, ठीक है। पहला इंपॉर्टेंट बिंदु। दो, दूसरा जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो है चंबल नदी। कौन सी नदी? चंबल नदी। एक तो अवनालिका अपरदन, उत्खात स्थलाकृति, स्थला, स्थलाकृति, ठीक है, उत्खात स्थलाकृति बीहड़ के लिए क्या है ये नदी प्रसिद्ध है, ठीक है, बीहड़ के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। चंबल नदी अवला, अवनालिका अपरदन, उत्खात स्थलाकृति और बीहड़ के लिए प्रसिद्ध है। तीसरी जो बात है वो ये है कि चंबल नदी राजस्थान की एकमात्र बारहमासी नदी है। कहीं कहीं आपको माही नदी भी मिलेगा, लेकिन वर्तमान में ध्यान रखना, ठीक है, अपने अगर माही नदी अगर ऑप्शन दो एक साथ हो, कैसे भी निम्नलिखित में से कौन सी नदी राजस्थान की जो बारहमासी है, जैसे ऐसे दिया हो, माही है, चंबल है, बनास चंबल है, ठीक है, और आपके ऑप्शन मिले <clears throat> बनास माही है, इस तरह से, तब आपको जो है माही और चंबल करना है। अगर आपके ऑप्शन में चंबल और माही दोनों दिया हो अलग-अलग, तो आपको कौन सा करना है, चंबल ही करना है। भी चंबल जो है वो एकमात्र बारह मासी, बारह मासी नदी है, किसकी? राजस्थान की।
ठीक है, राजस्थान की एकमात्र बारहमासी नदी है। अगर दो ऑप्शन वैसे मैं आपको कह रहा हूं, वैसे अगर एक साथ हो तो आपको दोनों ही करने हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। अब चंबल नदी घाटी की जो परियोजनाएं हैं उन परियोजनाओं की हम चर्चा करेंगे भी। चंबल नदी जो है परियोजनाएं जो है वो कौन-कौन सी है। अगर विशेषताओं में और देखना चाहो तो कंदराएं वगैरह वो ये इस बीहड़ क्षेत्र में ही आ जाएगी। कंदराएं जानते हो ना, गुफाएं वगैरह जो है इसी बीहड़ क्षेत्र में ही आ जाएगी। ठीक है, <clears throat> तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। ठीक है, तो अब इसके बाद में जो है चंबल घाटी परियोजनाएं जो है, चंबल नदी घाटी जो परियोजनाएं हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। चंबल नदी घाटी परियोजनाएं कौन-कौन सी इस नदी घाटी पर परियोजनाएं संचालित की जा रही है। ठीक है, तो चंबल नदी घाटी परियोजनाएं जो है चंबल नदी पर जो है कौन-कौन से, पहले तो सहयोग किस किस का है, तो एक तो आपके आ जाएगा राजस्थान और दूसरा जो है वो सहयोग किसका है, एमपी का। राजस्थान और एमपी का कितने कितने प्रतिशत है इस योजना में, तो 50-50% सहयोग है। ठीक है, और इससे भी एक सौ तिरानवे मेगावाट बिजली का उत्पादन हो रहा है, इससे भी कितना हो रहा है, एक सौ तिरानवे मेगावाट बिजली का उत्पादन हो रहा है। और दोनों से अगर हम बात करें तो कितना है, तीन सौ छियासी मेगावाट बिजली का क्या हो रहा है, उत्पादन हो रहा है। ठीक है, चंबल नदी घाटी परियोजना, इसी परियोजना के अंतर्गत चार बांध बनाए गए हैं। ठीक है, चंबल नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत कितने बांध बनाए गए हैं आपके, चार बांध बनाएंगे, एक दो तीन और चार। चंबल नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत चार बांध बनाए गए हैं। चार बांध कौन कौन से हैं, पहला बांध है जिसका नाम है गांधी सागर बांध। ठीक है, कौन सा बांध है, गांधी सागर बांध। ये मंदसौर एमपी में बना हुआ है। गांधी सागर बांध कहाँ बना हुआ है, मंदसौर एमपी के अंदर है। ठीक है, दूसरा है आपके राणा प्रताप सागर बांध। ठीक है, कौन सा, राणा प्रताप सागर बांध। ये कहाँ बना हुआ है, ये रावत भाटा चित्तौड़ में बना हुआ है। कहाँ बना हुआ है, रा-, रावत भाटा चित्तौड़ में। तीसरा है जवाहर सागर बांध। ठीक है, कौन सा बांध बना हुआ है, जवाहर सागर बांध। ये बोरावास कोटा में बना हुआ है। कहाँ, बोरावास कोटा। जवाहर सागर बांध कहाँ है, बोरावास कोटा। और चौथा है उसका नाम क्या है, कोटा बैराज। ठीक है, चौथा बांध कौन सा है, कोटा बैराज। और कोटा बैराज कहाँ है, तो कोटा में है। कोटा बैराज कहाँ है, कोटा के अंदर है। ये इस पर क्या बने हुए हैं, प्रमुख बांध बने हुए हैं, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर और कोटा बैराज। ठीक है, गांधी सागर जो बांध है इससे एक सौ पंद्रह मेगावाट बिजली उत्पादन होता है। ठीक है, इससे एक सौ पंद्रह मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाता है। किससे, गांधी सागर से। ठीक है, राणा प्रताप सागर बांध से रावत भाटा जो चित्तौड़गढ़ में है, इससे एक सौ बहत्तर मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जा रहा है। ठीक है, एक सौ बहत्तर मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जा रहा है। और ये जो है इससे निन्यानवे मेगावाट बिजली का क्या किया जा रहा है, उत्पादन किया जा रहा है। और कोटा बैराज जो है ये आपके पेयजल प्लस सिंचाई परियोजनाएं हैं, बिजली उत्पादन यहाँ से नहीं होता है, ठीक है, पेयजल और सिंचाई परियोजनाएं हैं। अब कोटा बैराज से संबंधित प्रश्न आ सकता है कि पेयजल व सिंचाई हेतु जो है <clears throat> ये कौन-कौन से क्षेत्र में पेयजल व सिंचाई उपलब्ध करवाता है, कौन सा, कोटा बैराज। तो ये चीज़ ध्यान रखना, कोटा बैराज जो है आपके बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली और जो है बारां, इन चार क्षेत्रों में जो है सिंचाई व पेयजल सुविधा उपलब्ध करवाता है। ऑप्शन में झालावाड़ मिलेगा और सबसे पहले आप उसको तो मानोगे ही मानोगे भी झालावाड़ में तो ये पेयजल सुविधा उपलब्ध करवाता ही करवाता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आप ये चीज़ ध्यान रखना थोड़ा सा। मैं चलो एक लाइन लिखवाई देता हूँ, आप नोट कीजिए। कोटा बैराज लिखिए, कोटा बैराज से पेयजल एवं सिंचाई हेतु, पेयजल एवं सिंचाई हेतु तीन प्रकार की, तीन प्रकार की नहरें निकाली गई है, ठीक है, तीन प्रकार की नहरें निकाली गई है, ठीक है। कोटा बैराज से पेयजल एवं सिंचाई हेतु कितने प्रकार की, तीन प्रकार की नहरें निकाली गई है, ठीक है। पहली नहर है जिसका नाम है चंबल नहर। पहली नहर कौन सी है, चंबल नहर। और ये जो है किसको उपलब्ध करवाती है सिंचाई सुविधा, तो बूंदी को उपलब्ध करवाती है, ठीक है। चंबल नहर किसको सिंचाई या पेयजल उपलब्ध करवाती है, बूंदी को। दूसरी है इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर। इंदिरा गांधी को नाम लियो नी आपा भाज्या नी पश्चिम राजस्थान का नी, है नी, आ की है इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर है, ठीक है। इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर है, ये कहाँ से निकाली गई आपके कोटा बैराज से। ये जो है सवाई माधोपुर प्लस करौली को सिंचाई उपलब्ध करवाती है या करौली को पेयजल सुविधा उपलब्ध करवाती है। कौन सी, इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर है, ठीक है। तीसरी जो है वो है अन्य आठ और लिफ्ट नहरें, अन्य आठ लिफ्ट नहरें, ठीक है, अन्य आठ लिफ्ट नहरें। ये किस किस को सिंचाई उपलब्ध करवाता है, कोटा, कोटा और कोटा के साथ साथ ही किसको करवाता है, बारां, ठीक है। कोटा और बारां को ये सिंचाई सुविधा उपलब्ध करवाती है, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखना। पहली सिंचाई परियोजना नदी घाटी परियोजना के अंदर, ठीक है, चंबल नदी घाटी परियोजना के अंदर जो है कितने बांध बनाए गए थे, चार, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर और कोटा बैराज है, ठीक है। अब अगर इससे आगे मैं बात करूं तो <clears throat> एक चीज़ आगे भी आप ध्यान रखना, दूसरी जो इस पर परियोजना बनाई गई है उस दूसरी परियोजना का नाम है आपके <clears throat> राहु घाट परियोजना। सेकंड जो परियोजना है उस सेकंड परियोजना का नाम क्या है, राहु घाट परियोजना, दूसरी परियोजना कौन सी है? राहु घाट परियोजना, ठीक है। और कौन सी नदी पर है ये भी? तो ये भी कौन सी नदी पर है? चंबल नदी पर है। कौन सी नदी पर है? चंबल नदी पर। और ये जो है राजस्थान प्लस एमपी दोनों की इसमें भागीदारी है, राजस्थान की और मध्य प्रदेश की। राजस्थान की कितनी है? पचास प्रतिशत है और एमपी की कितनी है? पचास प्रतिशत है, ठीक है। इससे भी सेवेंटी नाइन मेगावाट बिजली का उत्पादन होता है। इससे भी कितना होता है? सेवेंटी नाइन मेगावाट बिजली का उत्पादन होता है, ठीक है। इससे भी कितना होता है? सेवेंटी नाइन मेगावाट बिजली का उत्पादन होता है। और इससे भी कितना होता है? सेवेंटी नाइन मेगावाट बिजली का उत्पादन होता है। टोटल कितना हो गया? तो टोटल एक सौ अट्ठावन मेगावाट इन दोनों से क्या होता है? बिजली का उत्पादन होता है। कितना? एक सौ अट्ठावन मेगावाट बिजली का उत्पादन होता है, ठीक है। और इस राहु घाट परियोजना से जो लाभान्वित जिला है, लाभान्वित जो जिला है वो आपके कौन सा है? करौली है। लाभान्वित जिला कौन सा है? करौली है, ठीक है। अब बात करते हैं, एक एक दो दो पॉइंट है आपके चंबल नदी की सहायक नदियां, दो दो तीन तीन पॉइंट है वो मैं यहीं बता देता हूँ। चंबल नदी की सहायक नदियां, ठीक है, चंबल नदी की सहायक नदियां। तो पहली नदी जो है वो कौन सी है? पार्वती नदी है। पहली नदी कौन सी है? पार्वती नदी है, ठीक है। ये जो पार्वती नदी है ये राजस्थान प्लस एमपी, राजस्थान और एमपी की दो बार सीमा रेखा बनाती है, ठीक है। राजस्थान और एमपी की पार्वती नदी जो है, ध्यान से सुन लेना, पार्वती नदी जो है राजस्थान और एमपी की कितने बार? दो बार सीमा रेखा बनाती है, ठीक है। कौन सी नदी? पार्वती नदी। उद्गम मैंने आपको बताई दिया, एमपी से सीहोर क्षेत्र मैंने आपको बताई दिया। अपवाह क्षेत्र जो है इसका मध्य प्रदेश, राजस्थान में बारह, बारह के बाद में सवाई माधोपुर, और वापस जो है ये एम जो है बारह, बारह के बाद में ये वापस जो है किस में प्रवेश करेगी? आपके एमपी के अंदर, वापस जो है सवाई माधोपुर के पलिया गांव में मैंने आपको बताई दिया कौन सी नदी में विलीन हो जाएगी, चंबल नदी में विलीन हो जाएगी, ठीक है। दो बार सीमा बनाती है ये मैंने आपको बताई दिया, ठीक है। और ये नदी जो है कौन सी नदी? पार्वती नदी, कोटा प्लस बारह, कोटा प्लस बारह के मध्य, कोटा और बारह के मध्य प्राकृतिक सीमा का निर्माण करती है। कोटा और बारह के मध्य प्राकृतिक सीमा का निर्माण करती है, ठीक है। और बारह के अंदर इसी नदी पर, कहाँ? बारह में इसी नदी पर किशनगंज शहर स्थित है, ठीक है।
जो है बारामहेसी नदी पर है। कौन सा शहर है? किशनगंज शहर स्थित है। और इसकी जो सहायक नदियां हैं, सहायक नदियों में अगर मैं बात करूं तो एक तो आती है कूल नदी, एक आती है बेंथली नदी। कौन सी नदी? बेंथली नदी। और एक आती है आपके बिलास नदी। कौन सी नदी है? बिलास। ये सारी की सारी जो है इस नदी की क्या है? सहायक नदी है। ठीक है, इस नदी की क्या है? सहायक नदी है। कौन सी नदी की? पार्वती नदी की क्या है? सहायक नदी है। अब दूसरी अगर मैं इसकी सहायक नदियों में बात करूं तो दूसरी आपके नाम आता है इसकी सहायक नदियों में काली सिंध नदी। कौन सी नदी? काली सिंध नदी। काली सिंध नदी। काली सिंध नदी के बारे में मैंने आपको बता ही दिया था, उद्गम क्षेत्र वगैरह मैंने आपको बताया ही था। ठीक है, देवास जिला एमपी से इसका उद्गम होता है, मध्य प्रदेश झालावाड़। ठीक है, <clears throat> ये जो है इस तरह से फिर नानेरा गांव कोटा में जो है किसमें चंबल नदी में विलीन हो जाती है। एक तो ध्यान रखना, काली सिंध नदी को झालावाड़ का शोक कहा जाता है। किसका? झालावाड़ का शोक कहा जाता है। ठीक है, किस नदी को? काली सिंध नदी को। और काली सिंध तथा आहू नदी के संगम पर, काली सिंध प्लस आहू नदी के संगम पर गागरोन दुर्ग स्थित है। कौन सा दुर्ग है? काली सिंध तथा आहू नदी के संगम पर कौन सा दुर्ग है? गागरोन दुर्ग स्थित है। ये चीज ध्यान रखना, काली सिंध और आहू नदी के संगम पर गागरोन दुर्ग स्थित है। ठीक है, काली सिंध और परवन नदी के संगम पर, ये भी तो बात ध्यान रखनी है आपको, काली सिंध प्लस परवन नदी के संगम पर, काली सिंध और परवन नदी के संगम पर मनोहर थाना दुर्ग है। कौन सा? मनोहर थाना दुर्ग स्थित है। ठीक है, काली सिंध और परवन नदी के संगम पर कौन सा दुर्ग है? मनोहर थाना दुर्ग स्थित है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखना। एक तो काली सिंध आहू नदी के संगम पर, ये इसमें मैंने आपको बताया ही था, ये देखो। ठीक है, काली सिंध और आहू नदी के संगम पर, काली सिंध और आहू नदी के संगम पर कौन सा दुर्ग आ गया? यहाँ पर गागरोन दुर्ग आ गया। और काली सिंध और परवन नदी के संगम पर आपके कौन सा आ गया? मनोहर थाना दुर्ग स्थित है। कौन सा दुर्ग है? काली सिंध और परवन नदी के संगम पर कौन सा दुर्ग है? तो मनोहर थाना दुर्ग स्थित है। ठीक है, अब इसके बाद में जो तीसरी इसमें के, इसके साथ जो महत्वपूर्ण <coughs> नदी आती है सहायक नदियों में, उसका नाम है बामनी नदी। कौन सी नदी है? बामनी नदी है। ठीक है, बामनी नदी के बारे में अगर बताएं तो ये राजस्थान, <laughs> ये नदी जो है राजस्थान की ओर से चंबल में सबसे पहले मिलने वाली नदी है। राजस्थान की ओर से चंबल में सबसे पहले मिलने वाली नदी है।
ठीक है, राजस्थान की ओर से चंबल में मिलने वाली सबसे पहली नदी है बामनी और चंबल नदी के किनारे। किस किस के? बामनी प्लस चंबल, बामनी प्लस चंबल नदी के किनारे जो है भैंसरोडगढ़ दुर्ग है, भैंसरोडगढ़ दुर्ग स्थित है। ठीक है, बामनी और चंबल नदी के किनारे कौन सा दुर्ग स्थित है? भैंसरोडगढ़ दुर्ग है। भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य भी है, ध्यान रखना, अभ्यारण्य भी है भैंसरोडगढ़। भैंसरोडगढ़ राजस्थान का क्या कहा जाता है इसको? वेलोर कहा जाता है। ठीक है, बामनी नदी का उद्गम अगर याद रहे तो याद कर लेना, हरिपुरा गांव की पहाड़ियां चित्तौड़गढ़ में, उद्गम ध्यान रखना, हरिपुरा, हरिपुरा गांव की पहाड़ियां हैं और ये कहाँ है? चित्तौड़गढ़ में। यहाँ से इस नदी का क्या होता है? उद्गम होता है। ठीक है, इस नदी का उद्गम होता है। ये फिर इसके बाद में भैंसरोडगढ़ में ही जाकर जो है कौन सी नदी में विलीन हो जाती है? चंबल नदी में विलीन हो जाती है। तो ये इसकी जो है क्या है? सहायक नदियां हैं। अब मैं आज के लिए तो आप इतना ही, आगे अपनी अगली क्लास में पढ़ेंगे। एक वीडियो मैं इस नदियों से संबंधित और लेकर आऊँगा जिसमें मैं आपको नदियों से संबंधित और अन्य महत्वपूर्ण तथ्य कौन-कौन से, कहाँ-कहाँ से प्रश्न बनने वाले हैं उसके बारे में बताऊंगा, और साथ में ये बताऊंगा कि कौन सी नदी के किनारे कौन सा नगर बसा हुआ है। इससे संबंधित मैं आपके सामने एक नदियों से संबंधित एक वीडियो और लेकर आएंगे। तो तब तक के लिए आपके, आपको धन्यवाद। आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। और एक चीज़ ध्यान रख लेना, इस टॉपिक के बाद हम राजस्थान का सबसे कठिन टॉपिक ही पढ़ेंगे, कौन सा? राजस्थान के प्रमुख खनिजों के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।